शहर के वार्ड संख्या 30 और 25 के बीच दो गुटों में पत्थरबाजी 15 साल के लड़के की पिटाई के बाद माहौल तनावपूर्ण चप्पे चप्पे पर पुलिस जाब्ता तैनात। Churu शहर के वार्ड संख्या 25 और 30 में सोमवार देर शाम एक लड़के की पिटाई के बाद दो गुटों में जमकर ईंट पत्थर चले। पत्थरबाजी में अभी तक एक व्यक्ति के घायल होने की सूचना है, जिसे जिला अस्पताल के आपातकालीन वार्ड पहुंचाया गया। सूचना के बाद SP Digant Anand, ASP Rajendra Meena, DSP Rajendra Burdak, कोतवाली सीआई महेंद्र कुमार, महिला पुलिस टीम, आरएसी सहित भारी पुलिस जाब्ता मौके पर पहुंचा। अभी मौके पर स्थिति नियंत्रण में है, लेकिन तनावपूर्ण बनी हुई है। पुलिस दोनों ही पक्षों के उपद्रवियों को चिन्हित कर उनके धरपकड़ का प्रयास कर रही है। पुलिस के मुताबिक वार्ड संख्या 30 और 25 के बीच एक पक्ष की ओर से किसी लड़के की पिटाई कर दी गई। इस बात की जानकारी लगने पर एक पक्ष के लोग इकट्ठा हो गए। इसका पता चलने पर दूसरे पक्ष के लोगों का भी जुटना शुरू हो गया। इस दौरान दोनों पक्षों में पिटाई की बात को लेकर जमकर कहा सुनी हुई, तभी अचानक दोनों तरफ से पत्थरबाजी होना शुरू हो गई। बताया जा रहा है कि करीब आधा घंटे तक दोनों पक्षों के बीच पत्थरबाजी हुई। देखते ही देखते सड़क पर ईंट पत्थर जमा हो गए। पुलिस की मौजूदगी में भी कुछ देर तक पत्थरबाजी की घटना बताई जा रही है। बाद में पुलिसकर्मियों ने मामले को संभाला। मामले की गंभीरता को देखते हुए मौके को छावनी में तब्दील कर दिया गया है। इस संबंध में किसी भी पक्ष की ओर से देर शाम तक मुकदमा दर्ज नहीं कराया गया।